और इस वक्त की बड़ी खबर, रूसी सेना ने यूक्रेन की राजधानी कीव पर चारों तरफ से हमले शुरू कर दिए हैं। कीव से महज 25 किलोमीटर की दूरी पर रूसी सेना के एक बहुत बड़े काफिले ने पड़ाव डाल रखा है। सैटेलाइट से ली गई तस्वीरों में दिख रहा है कि रूसी आर्मी का काफिला बहुत बड़ी तादाद में कीव के बाहर इकट्ठा हो चुका है और कीव से केवल 17 मील यानी करीब 25 किलोमीटर की दूरी पर ये रुका हुआ है। इस काफिले में सैकड़ों बख्तरबंद गाड़ियां हैं, आर्टिलरी और दूसरे सपोर्ट सिस्टम मौजूद हैं। ये काफिला कितना बड़ा है इसका अंदाजा आप इन तस्वीरों से लगा सकते हैं। और बताया जा रहा है कि ये जो काफिला है करीब करीब 60 किलोमीटर, जी हाँ, एक नहीं दो नहीं, 60 किलोमीटर लंबा एक काफिला रुका हुआ है। और पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि कुछ ही दिनों में और कुछ ही घंटों में ये काफिला अंदर दाखिल हो सकता है, लेकिन अब इंतजार कीजिए, किसी भी वक्त यह काफिला अब कीव शहर में पहुंच सकता है। और ये उत्तरी कीव यानी कीव के उत्तर में ये लंबा काफिला है जो करीब करीब 60 किलोमीटर तक फैला हुआ है, जिसमें बड़ी तादाद में रूसी सैनिक और उनकी हथियार मौजूद हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।